हेलो गाईज आप सभी का बाला की रसोई यूटूब चैनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है पपीते का हल्वा बनाना तो आईए नवरात्रे के अफसर पर हम पपीते का हल्वा बनाते हैं कच्चे पपिते का हल्वा बनाने के लिए ये हमने एक छोटा पपिता लिया है और एक बाउल हमने चीनी ली है और एक बाउल हमने मलाई ली है और ये हमने थोड़े से इलाईची के दाने लिये हैं और ये थोड़ी सी हमने किसमिस ली हैं और ये एक छोटी कटोरी हमने बाद तो आईए बनाते हैं कच्छे पपिते से हल्वा, सबसे पहले मैं पपिते को बीच में से कर्थ कर लूँगे, और इसको मैं छील लेती हूँ, और इसी परकार से मैं अपना ये सारा पपिता चील के तियार कर लूँगे, और ये हमारा सारा पपिता अच्छे से चील के तियार हो चुका है, अब मैं पपिते को कद्दुकस कर लूँगी, ये देखो कितने अच्छे से कद्दुकस हो रहा है, इसी परकार से सारा पपिता मैं कद्दुकस कर लूँगी, और ये हमारा सारा पपिता कद्दुकस हो चुका है, कितने अच्छे से कद्दुकस हुआ है, ये मैंने कड़ाई ली है, कड़ाई को गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है, अब मैं इसमें एक सरवी स्पून नेसी घी डालूँगी, ये हमारा गरम हो चुका है, अब मैं इसमें ये परकार कद्दुकस क्याओ अडाव लूँगी, और इसे खुड़ा साथ मैं भून लूँगी, और इसे मैं एक मिनट के लिए ठाके स्नो गयास पर पकने दूँगी, तो आईए चेक करते हैं, और ये हमारा अच्छे से भूने लगा है, गैस को मैं हाई कर देती हूँ, और ये एक कटोज मलाई है, ये मलाई डाल देती मैं इसमें, आप चाहे इसकी जिगे दूर भी डाल सकते हैं, मैं यहां मलाई कप्यों कर रही हूँ, इस अलवे को आप नवरात्री के बर्त में भी खा सकते हैं, यपिसी भी भाष्ट में खा सकते हैं इसको बना के, अब मैं इसमें दो चमच के आसपास पान डाल रही हूँ, इसे इसी परकासे मैं एक मिनद तब दूरी, यह हमारा बूम चुका है, अब मैं इसके अंदर यह एक कदोरी चीरी डाल दूरी, मिधा आप अपने अकोर्ण डाल सकते हैं, मैंने यहां एक चोपी कदोरी का इस्तुमाल गिया है, साथ भी मैं इसमें यह इनाइची के बाने डाल दूरूगी, अब मैं इसमें एक इंच के आसपास और इंच कलर डाल रही हूँ, आप चाहें इसमें किरी कलर डाल सकते हैं, मैं यहां और इंच कलर का इस्तुमाल कर रही हूँ, अब मैं इसका यह चाहसनी का पानी सुप में देती हूँ, यह हमारा पपिते का हर्वा इतने अच्छे से पूल कर तियार हो चुका है और इसने घी भी छोड़ना सुरू कर दिया है, हमने सिरफ एक सर्विस कर दिया है, और यह हमारा बन कर अच्छे से पूल हो चुका है, आप चाहे इसमें खोया भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें खोया नहीं डाला है, इसको मैं बंद कर देती हूँ, और इसको एक बाउल के अंदर सरफ करूंगी, और यह मैंने थोड़ा सा खोया लिया है, इसको मैंने कद्दू कस कर लिया है, अब मैं खोये को थोड़े इसके उपड़ डाल दूँगे, इसे मैं इसमें बदाम डाल दूँगे, जो मैंने बदाम बचाये थे, वो डाल दूँगे, और यह हमारा पपीते का हल्वा बन कर तियार हो चुका है, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी, तो लाइक करें, शेयर करें, और सिस्क्राइब करना ना भूलें, धन्यम झाल झाल झाल